हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल chunmunmunmunvideo में। आज हम सीखेंगे opposite words. Opposite words का मतलब होता है विपरीत शब्द। तो आज हम सीखेंगे जितने सारे यहाँ पे आपको वर्ड दिख रहे हैं उसके अपोजिट वर्ड हम लिखना सीखेंगे कि अपोजिट वर्ड क्या होते हैं। यस का होता है नो, कम का होता है गो, ओल्ड का होता है न्यू, फास्ट का होता है स्लो, गुड का होता है बैड, बिग का होता है स्मॉल, फैट का होता है थिन या फिट, बॉय का होता है गर्ल, ड्राई का होता है वेट, क्लीन का होता है डर्टी, टॉल का होता है शॉर्ट। अब देखेंगे अप का होता है डाउन, हार्ड का होता है सॉफ्ट, हॉट का होता है कोल्ड, फार का होता है नियर, ओपन का होता है क्लोज, गिव का होता है टेक, हैवी का होता है लाइट, लो का होता है हाई, वीक का होता है स्ट्रॉन्ग, सैड का होता है हैप्पी, इन का होता है आउट। अब एक बार इसे पढ़ते हैं। यस का मतलब हाँ, नो का मतलब ना। यस का अपोजिट नो, कम का मतलब आना, गो का मतलब जाना, कम का अपोजिट गो, ओल्ड का मतलब पुराना, न्यू का मतलब नया, ओल्ड का अपोजिट न्यू, फास्ट का मतलब तेज और स्लो का मतलब धीरे, फास्ट का अपोजिट स्लो, गुड मतलब अच्छा, बैड मतलब बुरा, गुड का अपोजिट बैड। बिग का मतलब होता है बड़ा, स्मॉल का मतलब छोटा, बिग का अपोजिट स्मॉल, फैट का मतलब मोटा, थिन का मतलब पतला, फैट का अपोजिट थिन, बॉय का मतलब लड़का, गर्ल का मतलब लड़की, बॉय का अपोजिट गर्ल, ड्राई का मतलब सूखा, वेट का मतलब गीला, ड्राई का अपोजिट वेट, क्लीन का मतलब साफ, डर्टी का मतलब गंदा, क्लीन का अपोजिट डर्टी, टॉल का मतलब लंबा, शॉर्ट का मतलब छोटा, टॉल का अपोजिट शॉर्ट। अप का मतलब ऊपर, डाउन का मतलब नीचे, अप का अपोजिट डाउन, हार्ड का मतलब कठोर, सॉफ्ट का मतलब मुलायम, हार्ड का अपोजिट सॉफ्ट, हॉट का मतलब गर्म, कोल्ड का मतलब ठंडा, हॉट का अपोजिट कोल्ड, फार का मतलब दूर, नियर का मतलब नज़दीक, फार का अपोजिट नियर, ओपन का मतलब खुला, क्लोज का मतलब बंद, ओपन का अपोजिट क्लोज, गिव का मतलब देना, टेक का मतलब लेना, गिव का अपोजिट टेक, हैवी का मतलब भारी, लाइट का मतलब हल्का, हैवी का अपोजिट लाइट, लो का मतलब कम, हाई का मतलब ज़्यादा।
लो का अपोजिट हाई। वीक का मतलब कमज़ोर, स्ट्रांग का मतलब मजबूत। वीक का अपोजिट स्ट्रांग। सैड का मतलब उदास, हैप्पी का मतलब खुश। सैड का अपोजिट हैप्पी। इन का मतलब अंदर, आउट का मतलब बाहर। इनका अपोजिट आउट। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक.